हेलो दोस्तों, नमस्कार। तो कैसे हो आप सभी? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। दोस्तों स्वागत है आपका sharma reasoning classes के अंदर। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग राजस्थान भूगोल के बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। ऐसे क्वेश्चंस है दोस्तों जो कि परीक्षाओं में बार बार पूछे जाते हैं और इन्हीं क्वेश्चंस में से आपके परीक्षा में क्वेश्चन आने के चांसेस होते हैं, ठीक है ना। तो दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए बिल्कुल अच्छे से हम लोग एक एक क्वेश्चन को डिस्कस किए करेंगे। उससे पहले गाइज अगर आप चैनल पे नए हो, तो पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके साइड में जो बेल आइकन है उसको भी आप दबा लें, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या कहता है? पहला क्वेश्चन कहता है राजस्थान में सदाबहार वन पाए जाते हैं। यानी कि ये कह रहा है कि राजस्थान में सदाबहार जो वन है वो कहाँ पाए जाते हैं, ठीक है ना। तो वो कहाँ पाए जाते हैं दोस्तों? माउंट आबू में पाए जाते हैं। कहाँ पाए जाते हैं दोस्तों? माउंट आबू में पाए जाते हैं, ठीक है। माउंट आबू जो पर्वतशैली श्रृंखला है उसके अंदर पाए जाते हैं। अब ये बात कर रहा है सदाबहार वन की। सदाबहार वन कौन से होते हैं दोस्तों? जो बारह महीने हरे भरे रहते हैं, जो पूरे साल हफ्ते के सातों दिन महीने और साल के बारह महीने मतलब कि हरे भरे रहते हैं, उन पे जो पत्तियां हैं वो रहती हैं और वो खिलखिलाते रहते हैं, वो होते हैं सदाबहार वन, ठीक है ना। अब ये पाए कहाँ जाते हैं दोस्तों? माउंट आबू में पाए जाते हैं। तो इसलिए बी इसका क्या हो जाएगा? करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। क्लियर दोस्तों, बी क्या हो जाएगा? करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, जवाई बांध कहाँ स्थित है? जवाई बांध जो है दोस्तों वो राजस्थान के अंदर पाली जिले के अंदर स्थित है। कहाँ पे स्थित है दोस्तों? पाली जिले के अंदर स्थित है। अब बात करें बांध क्या होता है सर? सर बांध एक ऐसी संरचनात्मक इकाई होती है, एक ऐसी संरचनात्मक मतलब आप कह सकते हो जैसे टैंक होते हैं उस तरह से होता है, जिसके अंदर हम लोग पानी को एकत्रित करके रखते हैं, पानी इकट्ठा करके रखते हैं, ठीक है ना। उसे हम लोग क्या बोलते हैं? बांध बोलते हैं। अब इस बांध से हम लोग पानी लेके हम लोग अलग अलग यूज़ भी कर सकते हैं इसके, ठीक है ना। चाहो तो आप लोग मतलब कि इससे बिजली उत्पादन कर सकते हो, विद्युत उत्पादन, या फिर आप चाहो तो इससे मतलब कि उस समय में यूज़ ले सकते हो जबकि राज्य के अंदर पानी की कमी होती है, ठीक है ना। तो इस पर्पज से जो है बांध बनाए जाते हैं, ठीक है। बांध मतलब बहुत बड़े एरिया में पानी को इकट्ठा करना बांध कहलाता है, ठीक है। और अलग अलग बांधों के अलग अलग नाम है। इसी तरह से जवाई बांध जो बा, जो बांध है दोस्तों वो राजस्थान के पाली जिले के अंदर है, ठीक है ना। तो सी इसका क्या हो जाएगा? करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ने से पहले दोस्तों इंपॉर्टेंट डिस्कशन करना चाहूंगा मैं आपके साथ। दोस्तों चैनल पे दो प्लेलिस्ट हैं, vanrakshak vanpal मैथ और rajasthan forest guard exam 2020 के नाम से। तो आप लोग एक बार उस पर भी आप विजिट करो, वहाँ पे आपको अच्छी अच्छी वीडियोस आपको मिल जाएंगी, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों आपके पास जो भी है मतलब कि जो मैं आपको मटेरियल प्रोवाइड करा रहा हूँ उससे आप पढ़ते रहिए, और व्हाट्सएप ग्रुप का जो लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको दे दूंगा, ताकि आप हमारे से बेटर प्रिपरेशन के लिए आप डायरेक्टली व्हाट्सएप से आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों मेरे जो हेल्पलाइन नंबर है वो भी आपके लिए मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दूंगा, ठीक है ना। तो आप लोग मतलब उससे भी आप देखते रहिए और कमेंट तो आपको करना ही करना है वीडियो के अंदर, ठीक है ना। अगला है राजस्थान के कपास उत्पादक, ठीक है ना। इसके अंदर क्या होगा दोस्तों? कपास।
अगला क्वेश्चन है दोस्तों, राजस्थान के कपास उत्पादक दो प्रमुख जिले, यहाँ पे आएगा उत्पादक, ठीक है ना। कपास उत्पादक, कपास जैसे नरमा होता है वैसे कपास होता है दोस्तों, ठीक है ना। उससे फिर मतलब कि आगे धागे बना के उससे कपड़े बनाए जाते हैं, कॉटन जिसे बोलते हैं, ठीक है ना। राजस्थान के कपास उत्पादक दो प्रमुख जिले कौन कौन से हैं? यहाँ क्या है दोस्तों, उत्पादक है, यानी जहाँ पे कपास का उत्पादन सबसे ज़्यादा होता है। तो राजस्थान के कपास उत्पादक जो दो जिले हैं दोस्तों वो कौन कौन से हैं? श्री गंगानगर और हनुमानगढ़, ठीक है ना। बिल्कुल आप राजस्थान मैप के अंदर देखो, बिल्कुल पास पास हैं ये दोनों जिले, श्री गंगानगर और हनुमानगढ़, ठीक है ना। तो सी इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन क्या कहता है दोस्तों, राजस्थान में क्षेत्रफल के आधार पर सिंचाई के साधनों में दूसरा स्थान किसका है? तो राजस्थान में क्षेत्रफल के आधार पर सिंचाई के साधनों में दूसरा स्थान जो है वो नहरों का है, ठीक है ना दोस्तों। यानी कि राजस्थान की जो लगभग जो सिंचाई है वो नहरों पर आश्रित है दोस्तों, ठीक है ना। यानी कि आप देखोगे तो दो तरह की जमीन होती है, एक होती है नहरी और एक होती है बारिश वाली, ठीक है ना। बारिश वाली वो है दोस्तों जहाँ का उत्पादन बारिश पर निर्भर करता है, और नहरी जमीन वो होती है जहाँ का उत्पादन नहरों पर निर्भर करता है, ठीक है ना। अगर नहरों में पानी होगा तो उस नहरों के पानी से ही जो है सिंचाई आपकी की जाएगी। तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, नहरों का, ठीक है ना। तो राजस्थान में क्षेत्रफल के आधार पर सिंचाई के साधनों में दूसरा स्थान किसका है दोस्तों, नहरों का है, ठीक है ना। इसे हम लोग कैनाल्स भी बोलते हैं, क्या बोलते हैं दोस्तों, कैनाल्स भी बोलते हैं, ठीक है ना। तो ए इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, प्रसिद्ध सूरतगढ़ यांत्रिकी किस कृषि फार्म कौन से जिले में है? सूरतगढ़ यांत्रिकी कृषि फार्म जो है दोस्तों वो श्री गंगानगर जिले में है। सूरतगढ़ जो है वो श्री गंगानगर जिले के अंडर में आता है, और श्री गंगानगर जिला जो है वो उत्पादक है, एक एक चीज़ का उत्पादक जिला है। किस चीज़ का है वो अभी अभी हमने डिस्कस किया था, कपास का है, ठीक है ना। ऐसे आप कोरिलेट करके पढ़ोगे तो आपको इजीली आपको याद हो जाएंगे, ठीक है। कपास का उत्पादक जिला है गंगानगर, और गंगानगर के अंदर, श्री गंगानगर के अंदर ही सूरतगढ़ यांत्रिक कृषि फार्म है, ठीक है ना। मैकेनिकल एनर्जी एग्रीकल्चर फॉर्म जो है वो, तो बीस का क्या हो जाएगा दोस्तों, करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जयपुर के किस ऐतिहासिक इमारत को यूनेस्को द्वारा वर्ल्ड हेरिटेज सूची में शामिल किया गया था? यूनेस्को एक संस्था है दोस्तों, आपको पता ही होगा, ठीक है ना, U N E S C O, UNESCO, ठीक है। तो ये कहता है कि जयपुर के किस ऐतिहासिक इमारत को यूनेस्को द्वारा वर्ल्ड हेरिटेज सूची में शामिल किया गया था? तो वो जो इमारत थी दोस्तों वो थी जंतर मंतर। क्या थी दोस्तों? जंतर मंतर। जो लोग राजस्थान से हैं उनको पता भी होगा जंतर मंतर क्या है, और काफी सारे लोग घूमे भी होंगे, ठीक है ना। एक पर्यटक स्थल है दोस्तों, ऐतिहासिक इमारत है। तो इसको यूनेस्को के द्वारा वर्ल्ड हेरिटेज सूची के अंदर शामिल किया गया था, जिसके अंदर की मतलब कि जो संसार है, जो विश्व है, उसकी टॉप टॉप टूरिस्ट प्लेसेस को जहाँ पे शामिल किया जाता है, उसके अंदर दोस्तों जंतर मंतर को शामिल किया गया था, ठीक है ना। तो बीस का क्या हो जाएगा, करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, राज्य के किस जिले को अन्न का कटोरा कहते हैं? तो राज्य के किस जिले को दोस्तों, श्री गंगानगर को। देखिए श्री गंगानगर पे बहुत सारे क्वेश्चन आ रहे हैं ना। श्री गंगानगर में सूरतगढ़ है जो कृषि यांत्रिक ऊर्जा का केंद्र है। श्री गंगानगर जो है वो उत्पादक है, किसका, कपास का उत्पादक है। और श्री गंगानगर जिले में अन्न भी सबसे ज्यादा होता है, इसलिए इसको अन्न का कटोरा भी कहते हैं, ठीक है ना। तो डी इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा श्री गंगानगर।
अगला क्वेश्चन है दोस्तों, गुरुद्वारा बुढ़ा जोड़ किस जिले में है? लो जी, ये भी श्री गंगानगर। कहाँ है दोस्तों? श्री गंगानगर। गुरुद्वारा क्या होता है? जो सिख समुदाय के जो लोग होते हैं, जो सरदार होते हैं सिख, ठीक है ना, उनके जो गुरुओं का जो पवित्र स्थल होता है उसे बोलते हैं गुरुद्वारा। गुरुद्वारा बुढ़ा जोहड़ जो है वो किस जिले में स्थित है दोस्तों? श्री गंगानगर में है। और आए महीने की अमावस्या को यहाँ पे मेला भी लगता है और लोग यहाँ पे तीर्थ स्थान भी, तीर्थ स्नान भी करते हैं, ठीक है ना। तो इसलिए तीर्थ स्थल भी है लोगों के लिए, सिख समुदाय के लोगों के लिए, ठीक है ना। तो गुरुद्वारा बुढ़ा जोड़ किस जिले में स्थित है? श्री गंगानगर में स्थित है। तो ए इसका क्या हो जाएगा? करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, दिल्ली मुंबई इंडस्ट्रियल कॉरिडोर परियोजना का 40% हिस्सा राजस्थान में है, जिसकी लंबाई कितनी है? तो उसकी लंबाई है दोस्तों 576 किलोमीटर, ठीक है ना। Delhi Mumbai DM industrial corridor, यानी कि दिल्ली से मुंबई और मुंबई से राजस्थान जो कॉरिडोर है वो उसके अंदर 40% हिस्सा जो है, 40% हिस्सा जो है वो राजस्थान का है। यानी कि इसकी लंबाई फिर कितनी हो जाएगी 40% की, तो 576 किलोमीटर, ठीक है ना। अब दोस्तों आप टोटल लंबाई आप देख सकते हो दिल्ली मुंबई कॉरिडोर की, ठीक है, जबकि 40% ही जिसका 576 किलोमीटर है, ठीक है। तो सी इसका क्या हो जाएगा? करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। देखते हैं आज का लास्ट एंड फाइनल क्वेश्चन क्या कहता है। मंकी वैली किसका नाम है? मंकी वैली जो है दोस्तों गलता जी का नाम है, ठीक है ना। गलता जी आप सभी को पता भी होगा गलता जी क्या है, अगर नहीं पता तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना, ठीक है। मंकी वैली, मंकी वैली का मंदिर मतलब क्या होता है दोस्तों? बंदर घाटी, यानी कि जहाँ पे सबसे ज़्यादा सर्वाधिक मात्रा में बंदर पाए जाते हैं उसे बोलते हैं मंकी वैली, ठीक है ना। तो सी इसका क्या है करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। गलता जी जो घाटियाँ हैं, गलता जी की जो घाटियाँ हैं उस वो क्या है, मंकी वैली के नाम से जानी जाती है। तो दोस्तों ये थे आज इंपॉर्टेंट rajasthan geography के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। कैसे लगे उम्मीद करता हूँ अच्छे लगे, और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर देना, सभी लोगों तक शेयर कर देना। चैनल पे आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साइड में जो बेल आइकन उसको भी दबा लेना, और प्यारा सा कमेंट करना मत भूलना दोस्तों। और चैनल पे एक्टिव रहो, सभी लोगों तक शेयर करते रहो ताकि सभी लोग पढ़ सकें और आप भी पढ़ सको। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, जय राजस्थान।